कि झारखंड में नौजवान रोजगार के लिए तरस रहा है, परेशान है। रोजगार इस सरकार ने रोजगार नौजवानों के हाथ से छीनने का काम किया, उसके हक और हुकूक को छीनने का काम किया और मेधावी छात्रों के साथ तो अन्याय ही अन्याय और अत्याचार इस सरकार लगातार कर रही है। और यह सरकार रोजगार विरोधी, युवा विरोधी सरकार अपने आप को साबित कर रही है। यह सरकार कि मैं कुछ घटनाओं का आपके सामने उद्वेग करना चाहता हूं, रखना चाहता हूं। आज झारखंड की साढ़े तीन करोड़ जनता के नजरों में झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के काले कारनामे से झारखंड के साढ़े तीन करोड़ जनता के मस्तक नीचे हुए हैं। झारखंड शर्मसार हुआ है पूरे भारत में और नौजवानों को हाथ में रोजगार देने के बजाय बेरोजगारों की श्रृंखला खड़ा करने वाली, मेधावी छात्रों के साथ अन्याय करने वाली झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन साबित हो रही है। मित्रों, हम सबको ही जानते हैं कि झारखंड के पीटी के एग्जामिनेशन में, प्रिलिमिनरी टेस्ट के एग्जामिनेशन में राज्य संपोषित state sponsored state sponsored ruling party के संरक्षण में घोटालों का इतिहास रचा गया है। दोस्तों, आप सबको ही जानते हैं कि जो मेधावी छात्र है, जिन्होंने अपनी मेहनत करते हुए एक सपना देखा था कि हम झारखंड झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन में सेवा देकर के राज्य के विकास में अपना योगदान देंगे, मेधावी छात्र, झारखंड के छात्र। लेकिन जिस प्रकार की परिस्थिति पैदा हुई झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन में, कई सेंटर से सीरियल वाइज सीरियल वाइज परीक्षा में छात्रों को उत्तीर्ण करते हुए अपने चेहरे को बेनकाब करने का काम स्वयं किया है। दोस्तों, झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन एक नियमावली है और वो नियमावली 22 जनवरी 2021 का है।
22 जनवरी 2021 का है कि परीक्षाएँ किस प्रकार से ली जाए, परीक्षाओं में किस प्रकार से परीक्षार्थी और परीक्षा देने वालों के साथ झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन किस प्रकार से उन चीजों का उल्लेख करेगी जिससे छात्र परीक्षार्थी संतुष्ट भी होंगे और अन्याय भी नहीं होगा, जिसको हम दूसरे शब्दों में कहेंगे कि तो examination with transparency, with accountability. अब इसके सेक्शन थर्टी, सेक्शन थर्टी का उल्लेख मैं करना चाहता हूं और सेक्शन थर्टी में उल्लेख किया गया है कि, कि O R, A O M R, जिसको आंसर शीट कहा जाता है, O M R answer sheet जिसको कहा जाता है, उसका सभी परीक्षार्थियों का, सभी परीक्षार्थियों का परीक्षा के बाद, रिजल्ट के बाद सभी बच्चों के परीक्षार्थी, जो बच्चे परीक्षार्थी के रूप में है, उसको हम वेबसाइट में डालने का काम करेंगे, वेबसाइट में डालने का काम करेंगे। ये सेक्शन थर्टी का उल्लेख मैं कर रहा हूं, ये section thirty Jharkhand public service commission का। और उसको उस परीक्षा में जितने बच्चे बैठे हैं उसका पूरी तरह से आंसर बच्चे ने क्या दिया है, ये उस बात का उल्लेख सार्वजनिक करते हुए अकाउंटेबिलिटी के साथ ट्रांसपेरेंसी के लिए ये आना चाहिए था। अब इसका जवाब झारखंड पब्लिक, ये सवाल जब बच्चों ने उठाया, प्रतिनिधिमंडल ने उनके सामने उठाया, महामहिम ने उनको अपने पास बुलाने का काम किया, तो उसका जवाब झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन साहब, चेयरमैन साहब ने उल्लेख किया है कि ये नियम अनावश्यक है, अनावश्यक बताया है। इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा कि झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा बनाए हुए नियम को झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन ने अपने जवाब में अनावश्यक बताया। इसका मतलब दाल में काला है, काला ही नहीं काला ही काला है, पूरी दाल काली है।
इसलिए अब सीरियल वाइज नंबर के बारे में भी उनका जवाब आया है। बच्चों का सीरियल वाइज नंबर जवाब आया है। चेयरमैन साहब आईपीएस भी रहे हुए, पढ़े लिखे हैं, अच्छे व्यक्तित्व के हैं, रहे हैं, पढ़े लिखे हैं, लेकिन झारखंड की जनता भी उनसे कम पढ़ी लिखी नहीं है। झारखंड की जनता को मूर्ख बनाने का काम चेयरमैन साहब मत कीजिए। अब उन्होंने कहा, अब उन्होंने क्या किया, इस पर सभी छात्रों का, झारखंड की जनता के मन में यह प्रश्न था कि यह प्रश्न स्वाभाविक है कि एक ही कक्ष में बैठ करके बच्चे लगातार सीरियल वाइज पास कर रहे हैं तो संदेह होना स्वाभाविक है। अब क्या है, उसको कहा है कि ये अपरिहार्य कारणों से हो गया है। उनका जवाब है, हमारा जवाब नहीं है। झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन कहते हैं अपरिहार्य कारणों से हो गया भाई। अब अपरिहार्य कारण कौन से, कौन सा राजनीतिक दबाव हुआ, कौन सी परिस्थिति पैदा हुआ कि जिसके कारण अपरिहार्य कारण हो गया? इसलिए थोड़ा उनको और थोड़ा खुलासा करना चाहिए, क्योंकि उनका भी कार्यकाल फरवरी में समाप्त होने वाला है। स्पष्ट होगा, समय का इंतजार कीजिए, सारे चीजें मैं स्पष्ट करूंगा। अपरिहार्य कारण कौन से? और कहूं कुछ किसी के परीक्षा में अपरिहार्य कारण होता, कमीशन के एग्जामिनेशन में अपरिहार्य कारण होता। बच्चे मेधावी छात्रों के साथ आप भविष्य के साथ खिलवाड़ कीजिएगा और अपरिहार्य कारण बताइएगा। इसलिए स्वयं स्वीकार कर रहे हैं कि गड़बड़ी हुई है। अब क्या कह रहे हैं उसके जवाब में आगे कि इनको प्रोविजनल हम पास कर रहे हैं, हम इनको प्रोविजनल पास कर रहे हैं। अब थोड़ा हमको बताने का काम कीजिए, हम भी पढ़े लिखे हैं। चेयरमैन साहब हमको बताइए कि झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन में कि किस नियम में, किस अधिनियम में इस बात का उल्लेख किया गया है कि किसी छात्रों को, किसी छात्रों को आप प्रोविजनल पास करने का अधिकार आपके पास या झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन में। स्पष्ट कीजिए, प्रोविजनल पास, अरे ये कौन सी बात है भाई? इसलिए प्रोविजनल नहीं चलेगा। और कहे कि मैं स्वयं जांच करूं, करने की प्रक्रिया कर रहा हूं, उनका जवाब है, मेरा नहीं।